Everyone, in this video we are going to discuss about the self-critical awareness of the causes for one's positive and negative relation with the people. जैसे क्वेश्चन अगर मैं सिर्फ इतना आया तो आप सारे के बारे पे थोड़ा थोड़ा लिखोगे, पर क्वेश्चन पे अगर मेंशन कर दिया कि बेस्ड ऑन caste Class या बेस्ड ऑन religion नेशन, तो जो क्वेश्चन पे बोला होगा सिर्फ उसी के बारे पे डिटेल से डिस्क्राइब करके आना, ओके। और अगर कुछ भी मेंशन नहीं किया है तो सारे के बारे पे थोड़ा थोड़ा लिखना, ओके। पहला हम लोग डिस्कस करेंगे caste के बारे पे। तो देखो पहला जो दो लाइन है वो बुक्स का लिखना, स्टार्टिंग से ही अपनी मन की बात मत लिखना क्योंकि वहीं से इंप्रेशन ख़राब होता है। The caste system has exercised a profound influence on the economic activity of the people of India. Economic का मतलब होता है related to your money, and profound का मतलब होता है, सॉरी, इन्फ्लुएंस का मतलब होता है प्रभाव। देखो caste system has exercised a profound influence on the economic activity of the people of India. Profound अगर याद नहीं आएगा तो मत लिखना, सिर्फ इतना लिखना कि caste system people of India के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रभाव देता है। जैसे आप क्या काम करोगे, आपका सोर्स ऑफ इनकम कौन सा होगा, आप कहाँ से पैसे कमाओगे, वो सारा आपका caste सिस्टम ही डिसाइड करता है। एंशिएंट इंडिया पे आप जो caste के होगे वहीं से ही आप पैसा कमाओगे, ओके। पर आजकल ऐसा नहीं होता है, ओके। ये मैं एंशिएंट इंडिया की बात कर रही हूँ, मतलब पुराने ज़माने में, पुराने ज़माने पे जो आपका caste होगा वहीं से ही आप पैसा कमाओगे, मतलब जो caste सिस्टम होगा वही आपका इकोनॉमिक, अ, सोर्स भी होगा। यहीं पे इसलिए बोला है कि इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस मतलब प्रभाव, influence on the economic activity of the people of India. India पे जनरली चार ब्रॉड caste हैं, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्रस। ब्राह्मण लोगों का काम होता है पूजा पाठ करना, क्षत्रिय लोगों का होता है फाइट करना, वैश्य लोगों का होता है बिजनेस करना और शूद्रस लोगों का काम होता है लेबर काम करना। तो जो आप मतलब जिस caste पे आप पैदा हुए हो उसी से ही आप पैसा कमाओगे, वही आपका सोर्स ऑफ इनकम होगा। मतलब ब्राह्मण के घर अगर पैदा होगे तो आप पूजा पाठ करके ही पैसा कमाओगे, या वैश्य के घर अगर पैदा हो गए आप तो आप सिर्फ बिजनेस से ही पैसा कमाओगे। इसलिए यहीं पे बोला है कि it is a, it, uh, influence on the economic activity of the people of India. पर आजकल ऐसा नहीं हो रहा है, ओके। तो चार caste आप पढ़ लिए, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्रस, ये वाला लिखना। Then है in course of time this caste have lost their rigidity and many sub caste have come into existence. मतलब धीरे धीरे क्या हो रहा है, caste का जो रिजिडिटी, रिजिडिटी मतलब कठोरता था, वो धीरे धीरे लॉस हो रहा है। आजकल ऐसा नहीं होता, आजकल, अ, शूद्रस लोग भी बिजनेस करते हैं, ओके। Then है हमारा पॉजिटिव रिलेशन, ओल्डर टाइम पे caste सिस्टम का भी बहुत बड़ा एडवांटेजेस था। क्या क्या एडवांटेजेस था? Fixed occupation, the birth of a man fixes his career for him. जहाँ पे आप पैदा हुए हो आपका बर्थ ही आपके जॉब को फिक्स कर देता है। जैसे ब्राह्मण के घर पैदा होगे तो आप पूजा पाठ ही करोगे, आपको कोई चिंता करने की मतलब बात नहीं है कि मैं क्या करूँगा क्या नहीं। मतलब जहाँ पे आप पैदा हुए हो आप वही काम ही करोगे। अगर शूद्र के घर आप काम मतलब पैदा होगे तो आप लेबर का ही काम करोगे। तो एंशिएंट इंडिया पे ये एक बहुत बड़ा एडवांटेजेस था, मतलब आपको वरी करना नहीं पड़ेगा, जहाँ पे पैदा होगे बस वही आपका ऑक्यूपेशन। देन है preservation of hereditary skill. It preserve the advantages of the hereditary skill. The son in early life picks up the trade of his father and become skill. ये वाला फादर होगा। देखो यहीं पे लिखा हुआ है प्रिजर्वेशन ऑफ हेरिडिटरी स्किल, मतलब आपके पूर्वज जो काम करते थे वो प्रिजर्व होके रहता था। जैसे सपोज मान लो आपके दादाजी पूजा पाठ करते थे, आपके फिर पापा भी फिर पूजा पाठ किए, फिर आप आ गए, फिर आप भी पूजा पाठ किए, तो आपके दादाजी अपने पूजा पाठ पे जो सीखे थे वो आपके पापा को बताए, फिर आपके पापा आपको बताए। तो क्या हो रहा है, जो हेरिडिटरी जो काबिलियत था वो प्रिजर्व हो रहा है। मान लो आपके दादाजी पूजा पाठ करते थे, फिर आपके पापा क्या किए, बिजनेस किए, तो क्या हो गया, जो प्रिजर्व जो हो रहा था जो स्किल वो गड़बड़ हो गया। आपके पापा क्या ज़्यादा बिजनेस पे ध्यान देंगे, पूजा पाठ पे उतना ध्यान नहीं देंगे, तो वहीं पे जो प्रिजर्वेशन ऑफ हेरिडिटरी स्किल था वहीं पे वो वाला लॉस हो गया। यहीं पे देखो लिखा हुआ है the son in the early life picks up the trade of his father. Father का जो भी स्किल था वो पिकअप करके लाया एंड बिकम स्किल, वो भी एक काबिल इंसान बन गया। नेगेटिव रिलेशन देखो हम लोग पढ़ेंगे। पॉजिटिव इम्पैक्ट पे सिर्फ हम लोग दो चीज़ पढ़े, fixed occupation and preservation of hereditary skill. Second जो नेगेटिव रिलेशन है, मॉडर्न टाइम पे क्या है, caste सिस्टम has negatively affected the Indian society. Negative relation क्या है, caste system prevent the choice of occupation, मतलब आप खुद चॉइस नहीं कर सकते। ऑक्यूपेशन अगर याद नहीं आएगा एग्जाम पे तो आप जॉब लिख लेना, मतलब आप अपने चॉइस से जॉब नहीं कर सकते। जैसे आप ब्राह्मण के घर पैदा हो गए और आपको बिजनेस करने का मन है पर आप नहीं कर सकते क्योंकि आप एक ब्राह्मण हो। According to personal taste and ability आप अपने चॉइस से जॉब नहीं कर सकते। Since change of occupation is debarred by the caste system, mobility of labour is not possible. क्योंकि caste हमको वंचित कर दे रहा है कि हम लोग अपने इच्छा से एक जॉब नहीं कर सकते, मोबिलिटी ऑफ लेबर भी पॉसिबल नहीं हो रहा है। ओके, देन है caste system hinder the growth of large scale enterprises. Hinder मतलब बाधा विघ्न पैदा करना। Caste सिस्टम The growth of large scale enterprises पे बाधा विघ्न पैदा करता है। जैसे मान लो मैं एक बहुत बड़ा बिजनेस करना स्टार्ट कर रही हूँ और एक बहुत बड़े बिजनेस के लिए बहुत सारे लेबर की ज़रूरत होती है, और अगर सपोज उस टाइम मैं बोली कि कोई ब्राह्मण का लड़का को मैं बोली कि चलो तुम मेरे कंपनी में काम करो, पर वो लोग क्या सोचेंगे कि हम लोग ब्राह्मण हैं, हमारा काम तो पूजा पाठ है, हम लोग एक वैश्य के अंडर क्यों काम करेंगे, क्योंकि ब्राह्मण तो ऊंची जात के होते हैं। तो वो लोग सोचेंगे हम लोग एक नीची जात के अंडर पे क्यों काम करेंगे। तो यही सब कुछ मतलब बाधा विघ्न पैदा होता है, ये सब कुछ caste सिस्टम हिंडर पैदा करता है। ओके, देन है प्रेजेंट सिचुएशन। अभी सिचुएशन क्या है? आजकल ऐसे कुछ भी नहीं है। Boys and girls of different castes read in the same school. बहुत सारे caste के लड़के लड़कियाँ इस एक स्कूल पे पढ़ रहे हैं। ट्रेन बसेस पे भी हम लोग बहुत caste के लोग एक ही साथ घूम रहे हैं। देन होटल और रेस्टोरेंट पे भी बहुत सारे caste के लोग एक ही साथ खाना भी खा रहे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि कोई ब्राह्मण लोग कोई वैश्य को खाना सर्व कर रहा है। तो आजकल ऐसा कुछ भी नहीं है। ओके, एंशिएंट इंडिया पे वो सारा चीज़ था। देन है हमारा नेक्स्ट है हमारा Class. देखो, social class refers to a group of people with similar level of wealth, influence and status. Social class क्या होता है? एक ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं जहाँ पे सबका स्टेटस, वेल्थ सब कुछ एक ही टाइप का होता है। जैसे सभी लोग आसपास एक मतलब एक पैसा कमाते हैं। जैसे यहीं पे सबका सैलरी आसपास पे, जैसे इसका सैलरी है फोर्टी फाइव थाउजेंड, इसका सैलरी है फिफ्टी थाउजेंड, इसका सैलरी है फोर्टी थाउजेंड, मतलब आसपास सैलरी एक ही होता है। उन सबका खाना पीना, रहन सहन सब कुछ एक ही टाइप का होता है। उसी को हम लोग बोलते हैं Class. और एक बार मैं बोली हूँ द ग्रुप ऑफ पीपल, एक ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं जहाँ पे सभी का जो रहन सहन है, खाना खाने का तरीका है, उनका मतलब कपड़ा पहनने का तरीका है, उनका सोर्स ऑफ इनकम आसपास सेम ही होता है। ओके, देखो पहला हम लोग पढ़ेंगे लोअर Class. कुछ कुछ की वर्ड आप याद कर लो, सारा अपने मन की बातें मत लिखना। लोअर Class पे क्या होता है, वहीं पे थोड़ा गरीबी ज़्यादा होता है, उनके पास घर नहीं होता है, उनके पास कोई जॉब नहीं होता है, उनके पास, अ, उनके बच्चे कोई हाई स्कूल पे नहीं जाते हैं, अ, उनके बच्चे या वही लोग उनके पास डिसेंट क्लॉथ नहीं होता है। और जनरली ऐसे वाले Class के पीपल लोगों को अंडर Class भी बोला जाता है। मीडिया लोग ऐसे बोलते हैं कि लोअर Class को अंडर Class भी बोलते हैं। और वहीं के जो मदर होते हैं ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं, और वहीं के जो फादर होते हैं वो अच्छे होते हैं, ऐसा नहीं कि उनको कुछ डिजीज हुआ रहता है, अच्छे होते रहते हैं, अच्छे हुए रहते हैं, पर वो लोग बाहर जाके मतलब ज़्यादा मेहनत करके पैसा कमाना वो उन, वो मतलब वो काम नहीं करते हैं। वो लोग ज़्यादातर ड्रग्स का मतलब ड्रग्स का काम करेंगे, क्रिमिनल का काम करेंगे। ओके, Who are able to work but do not. Father लोग मतलब उनके पास काबिलियत होता है कि वो लोग काम कर सकते हैं, पर वो लोग काम नहीं करते हैं। और वो लोग थोड़ा ज़्यादा भी मतलब गाली गलौज ज़्यादा करते हैं, वो लोग क्रिमिनल का काम ज़्यादा करते हैं, ड्रग्स रिलेटेड काम करते हैं। लोअर Class का ये सारा कैरेक्टर होता है। नेक्स्ट है हमारा वर्किंग Class, मतलब ये लोअर Class से थोड़े ज़्यादा होते हैं। ऐसा नहीं कि उनके पास पहनने के लिए कपड़ा नहीं होता है, पहनने के लिए कपड़ा होता है पर बहुत अच्छा भी नहीं, बस थोड़ा अच्छा। ओके, यहीं पे देखो लिखा हुआ है मैनुअल लेबर, मतलब ये लोग थोड़ा बहुत काम करते हैं, लेबर का काम थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं, विथ लिटिल और नो प्रेस्टीज, मतलब ज़्यादा उनका कोई रेस्पेक्ट तो नहीं होता है, पर वो लोग लोअर Class जैसे भी नहीं रहते हैं। जैसे मेड हो गया, वेट्रेस हो गया, कैशियर हो गया, डिश वॉशर। देखो ये लोग काम करते हैं, ऐसा नहीं कि वो लोग काम नहीं करते हैं, काम करते हैं पर ज़्यादा कोई बड़ी मतलब जॉब नहीं करते हैं, बस खाने पीने का वो पैसा कैसे निकल आ जाए वो बहुत बड़ी बात है। अनस्किल्ड वर्कर है, मतलब कोई मतलब पढ़ा लिखा वाला वर्कर नहीं होते हैं, अनस्किल्ड वर्कर होते हैं यहीं पे। और ये लोग भी मतलब पुअर की कैटेगरी पर तो नहीं आएंगे, पर ये लोग वर्किंग पुअर के अंडर में आएंगे। ओके, then है no opportunity for career advancement. उनके पास ऐसे कोई पढ़ाई मतलब उनके पास ऐसे कुछ पढ़ा हुआ चीज़ नहीं रहता है कि वो लोग आगे जाके कुछ कैरियर बना पाए। Then है यहीं के लोगों का कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कारपेंटर, प्लम्बर एंड इलेक्ट्रीशियन, ये लोग थोड़े स्किल्ड होते हैं। देखो पहले हम लोग क्या पढ़े, वर्किंग Class पे दो है, अनस्किल्ड वर्कर। अनस्किल्ड पे क्या क्या जाएंगे, डिश वॉशर, कैशियर, मेड, और skill worker carpenter, plumber and electrician. देखो दोनों का ज़्यादा बड़ा प्रेस्टीज नहीं होता है, ऐसा नहीं है कि वो लोग भूखे मर रहे हैं, पैसा है उनके पास बस, पर ज़्यादा कोई स्किल नहीं है। ये सारे वर्किंग Class के कैटेगरी पे आएंगे, unskill and skill worker. Skill worker पे क्या क्या आएंगे, carpenter, plumber and electrician. Then है हमारा middle class. This middle class are the sandwich class. ये वाला पॉइंट याद रखना, ये वाला वर्ड। जैसे हमारा सैंडविच ब्रेड होता है, नीचे और एक ब्रेड होता है, बीच पे आलू होता है और कुकुम्बर होता है, मत, मतलब ऐसे बहुत सारा स्टफ रहता है। तो ये बीच को हम लोग क्या बोलते हैं, जब कुछ चीज़ दोनों साइड से दब जाता है हम लोग उसे कहते हैं सैंडविच। मिडिल Class भी एक ऐसा ही चीज़ है, लोअर Class है और एक वर्किंग Class है, बीच पे आपका है मिडिल Class. ओके, ये वाला वर्ड याद रखना, sandwich class. This workers have more money than those below, मतलब लोअर Class वर्किंग Class के कंपेयर पे इनके पास थोड़ा बहुत पैसा रहता है, पर बहुत भी ज़्यादा नहीं। ओके, थोड़ा बहुत मनी होता है। जैसे, और यहीं पे भी टू मतलब कैटेगरी है, जैसे lower mid class. Lower middle class मतलब वो लोग ज़्यादा एजुकेटेड नहीं होते हैं या उनके, उनका इनकम भी बहुत ज़्यादा नहीं होता। जैसे टीचर, छोटे छोटे business owner, small business owner, manager, उनका इनकम कम रहता है और वो लोग बहुत भी एजुकेटेड नहीं होते हैं, लेस एजुकेटेड। पर अपर मिडिल Class क्या होता है, वो लोग हाईली एजुकेटेड होते हैं, उनका सोर्स ऑफ इनकम भी बहुत बड़ा रहता है, जैसे डॉक्टर, लॉयर, ये इनका इनकम थोड़ा हाई हो रहता है। ओके, देखो अपर Class, देखो हर एक Class के दो दो कैटेगरी है, ये याद करना। अपर Class यहीं पे भी लोअर अपर Class है and upper upper class. Lower upper class मतलब है जिनके पास अभी अभी बहुत पैसा आया है, जैसे किसी का लॉटरी लगा लग गया है दस करोड़ का, मतलब वो लोग अभी अभी मतलब अपर Class पे आए हैं। पर मान लो आपके कोई नेबर है या आपके कोई फैमिली मेम्बर है, उनके पापा भी मतलब कि उनके पास भी बहुत पैसा था, उनके बेटे के पास भी बहुत पैसा है, उसके बेटे के पास भी बहुत पैसा है, तो वो लोग क्या अपर अपर Class के कैटेगरी पे आ जाएंगे। वो लोग अपर अपर Class मतलब उनके पास ओल्ड मनी है, मतलब who have been rich for generation, मतलब बहुत जनरेशन हो गया उनके पास पैसा है। बोलते हैं ना, अरे वो लोग तो मतलब बहुत ही मतलब रिच हैं, उसके पापा ये काम करते थे, उसके दादाजी ये काम करते थे, उनको हम लोग बोलेंगे अपर अपर Class. और लोअर अपर Class मतलब जिनके पास अभी अभी पैसा आया है, न्यू मनी। ओके, इसके एग्जाम्पल है इन्वेस्टमेंट एंड बिजनेस वेंचर। और अपर अपर Class तो आपको याद हो गया, ये हाई सोसाइटी फैमिली होते हैं with old money who have been rich for generation. Then है positive and negative relation. Social skill has affected the world in a positive way, but first the negative side is that it sometimes it makes really unfair to some family where they have everything and other family has nothing. Social class का पॉजिटिव भी है और नेगेटिव है, पर अगर हम लोग पहला नेगेटिव अगर डिस्कशन करेंगे तो ये बोला है कि it really unfair. देखो बहुत टाइम मतलब ऐसे बुरा भी लगता है कि जैसे हम लोग ट्रेन पे जाते रहते हैं और कोई मांगने आता है तो उस टाइम मतलब बहुत बुरा लगता है कि किसी के पास सब कुछ है और किसी के पास मतलब एक कपड़ा पहनने का लिए के लिए भी नहीं है, एक दिन के खाने के लिए भी पैसा नहीं है। तो it is really unfair. Okay, when they have everything, some family have everything and other family has nothing. Also it affects the way people look at other people. बहुत लोग जिनके पास पैसा होता है ना, वो मतलब जब भी कोई गरीब को देखते हैं ना, मतलब बहुत दूसरे नज़र, मतलब बहुत बुरी नज़र से देखते हैं। ये भी एक नेगेटिव है। Example, a rich family might see a lower class family as despise them already without knowing them and just don't care about anyone lower than them. कुछ कुछ रिच फैमिली ऐसे होते हैं कि अगर कोई लोअर Class फैमिली अगर उनके सामने आ जाए तो मतलब पूरा इग्नोर करते हैं, मतलब उन मतलब वो लोग ये नहीं सोचते हैं कि ये भी इंसान है, अगर हम लोग कुछ बोल देंगे तो इनको भी बुरा लगेगा, ये लोग ऐसी बातें नहीं सोचते हैं।
देखो पॉजिटिव साइड क्या है, when you are in life, positive side knows where, uh, sorry, where you are in life you see a different point in which you don't rely so much on wealth and money but what is there. जैसे बहुत मतलब कोई रिच फैमिली का बेटा है, वो ज़्यादा पैसा पैसा नहीं होता है, वो मतलब उसका जो, अ, दुनिया देखने का जो नज़र होता है वो अलग होता है। जैसे मान लो आपका सपोज कोई दोस्त होगा, उसके पास अगर बहुत पैसा है तो वो क्या करेगा, नॉलेज को ज़्यादा ध्यान देगा, मतलब वो सोचेगा कि मैं कैसे और पढ़ूँगा, क्योंकि उसका तो मनी प्रॉब्लम कुछ नहीं है ना, वो आगे बहुत पढ़ सकता है। पर अगर और कोई बच्चा है जिसका पैसा प्रॉब्लम हो तो वो क्या सोचेगा कि कैसे भी करके मुझे एक जॉब मिल जाए, वो ज़्यादा नॉलेज के ऊपर ध्यान नहीं देगा, वो बस कैसे करके बस पैसा आ जाए उसी को ही ध्यान देगा। And also if you are in lower class you can be inspired by the upper class to do something amazing. अगर कोई लोअर class का है और कोई अपर class का बच्चा है तो लोअर class वाला क्या करेगा, मतलब वो सोचेगा कि अरे इसके पास तो इतना पैसा है, तो वो भी इंस्पायर होके और काम करेगा, क्योंकि उसको भी लगेगा कि मैं भी अगर ज़्यादा पैसा कमाऊंगा तो मैं भी उसके जैसे रहूँगा। तो ये लोग भी कभी-कभार अपर class से इंस्पायर होके कुछ-कुछ अमेजिंग काम करते हैं। देन और एक देखो यहीं पे लिखा हुआ है, और if you are in the upper class you can see what happens to the lower class and offer them some money to help them out and everyone becomes jolly holly happy. जैसे आप अपर class के हो और तो आप जैसे आप अपर class के हो और कोई लोअर class का लड़का है तो आप क्या करोगे, इसको देखोगे, मतलब एक लोअर class पे क्या होता है वो आपको एक आइडिया लगेगा। जैसे मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ, वाटर प्यूरीफायर, ये सबको पता है, ये वाटर प्यूरीफायर आजकल सभी के घर पे है। तो देखो वाटर प्यूरीफायर, अ, एक बहुत बड़े मतलब हाई कॉस्ट का भी आता है, मतलब एक का पाँच लाख छः लाख भी आता है। वहीं पे आप एक प्योरिटेक जो कंपनी है, मैं कंपनी के बारे में तो नहीं बोल रही हूँ, देखो वो वाला आपको दो हज़ार पे मिल जाएगा। तो देखो ये दो हज़ार वाला का जो वाटर प्यूरीफायर वो भी एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन वाला ही बना है, और वो जो थ्री लाख का जो वाटर प्यूरीफायर था वो भी एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन वाला ही बना है। ये दो हज़ार का कैसे उसको आइडिया मिला, क्योंकि वो लोअर class को देखा, उसको लगा कि तीन लाख का वाटर प्यूरीफायर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, तो एक दो हज़ार के कैटेगरी पे अगर मैं बना दूंगा तो सारे जो लोअर class हैं वो भी, अ, इस वाटर प्यूरीफायर को ख़रीदेंगे और वो लोग भी गंदा पानी नहीं पिएंगे। तो एक हाई class लोग ही जब लोअर class को देखता है तो उसके मन में ऐसे आइडिया आते हैं कि लोअर class पे क्या चल रहा है। ओके, नेक्स्ट आपका है religion, मतलब धर्म। Human life is uncertain, he struggle for his survival amidst the uncertainty, insecurity and danger. Some time he feel helplessness. It is a religion who console and encourage him in all such time of crisis. देखो ह्यूमन लाइफ मतलब एक बहुत ही अनसर्टन होता है, एक ह्यूमन के लाइफ पे मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। कभी कभार ऐसे होता है कि ह्यूमन अपने आप में एक हेल्पलेस समझता है, उसी टाइम उसका धर्म जो होता है उसी को बचाता है। उसका जो मतलब डिफ़िकल्ट टाइम होता है वो religion ही उसको मतलब एक सहारा देता है कि नहीं तुम भी आगे कर सकते हो, ऐसे हेल्पलेस मत हो। जैसे हमारे हिंदू religion पे भगवत गीता एक होली बुक है, तो जब भी हमारे हम लोग भी ऐसे सोचते हैं हेल्पलेस, ऐसे मतलब सुसाइड कर देंगे, ऐसे जब हम लोग सोचते हैं अपने डिफ़िकल्ट टाइम पे, उस टाइम हमारा जो भगवत गीता होता है ये सिखाता है कि नहीं सभी के लाइफ पे प्रॉब्लम आती है और प्रॉब्लम के बाद ही मतलब खुशी आती है। ये मतलब जीवन का एक पहिया है कि खुशी और दुख आते ही रहते हैं, ऐसे घबराओ मत। तो एक धर्म ही हमारा जो डिफ़िकल्ट टाइम पे एक सहारा देता है हमको। ओके, यहीं पे देखो लिखा हुआ है religion gives right shelter to him. वो आपको एक सही दिशा देता है, मतलब सही सही सारा कुछ सिखाता है। He get mental peace and emotional support. एक religion से ही एक पर्सन मेंटल पीस आता है उसके मन में, इमोशनल सपोर्ट आता है। जैसे बहुत बच्चे हर दिन सुबह भगवत गीता पढ़ते हैं तो उनका जो मेंटल पीस होता है वो मतलब उनका मेंटल बहुत पीस होता है। उन लोग ऐसे मतलब घबराते नहीं हैं कोई अगर डिफ़िकल्ट सिचुएशन आ जाए। उनका इमोशनल, उनके पास एक इमोशनल सपोर्ट रहता है। जैसे बहुत लोग मतलब कोई कुछ बोल दिया तो वो लोग घबरा जाते हैं, रो देते हैं। अगर हम लोग अगर अपने religion को प्रॉपरली फॉलो करेंगे तो उस टाइम अपने डिफ़िकल्ट टाइम पे ऐसे नहीं घबराएंगे। और एक भी देखो पॉइंट लिखा हुआ है, it encourage him to face his life and problem. Then है religion promotes the major social virtue like truth, honesty, non violent service, love, discipline. Religion किसको प्रमोट करता है? सोशल वर्च्यू। वर्च्यू मतलब गुण। जैसे हमारा भगवत गीता हमको सिखाता है कि सभी के साथ अच्छा बर्ताव करो, सच बोलो, ट्रुथ, ऑनेस्टनेस एक रखो, मतलब अहिंसा मत करो, सभी को मतलब सभी को प्यार बांटो। तो एक religion ही हमको सिखाता है और वैसे वाला कैरेक्टर हमें डेवलप करता है। Then religion gives right sorry gives rise to the spirit of brotherhood. वो हमको ये सिखाता है कि हम सब कोई एक हैं, हम सब कोई भाई भाई हैं, ऐसे अलग अलग मत सोचो। ओके, ये हमको सारा एक religion ही सिखाता है। Then है person viewed that religion is one of the most important agents of the socialization. Socialization का मतलब क्या होता है? ये एक प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस पे हम लोग अपनी सोसाइटी पे फिट हो जाते हैं और religion ही हमको ये सिखाता है कि आप अपने सोसाइटी पे कैसे अच्छी तरह से फिट होगे। जैसे हिंदू religion है तो एक लड़का तो उसका धर्म सिखाता है, अगर वो प्रॉपरली religion को फॉलो कर रहा होगा, डेली भगवत गीता पढ़ रहा होगा या रामायण पढ़ रहा होगा, तो उससे ये मतलब सीखने का मिलेगा कि हिंदू religion पे हम लोग ऐसे पूजा पाठ करते हैं, कोई घर पे आया तो नमस्ते करेंगे, तो वो अपने सोसाइटी पे अच्छे तरह से फिट होगा। सोसाइटी के लोग उसको बोलेंगे अरे ये तो एक बहुत अच्छा आदमी है। ओके, उसके सोसाइटी पे फिट होने के लिए भी religion हेल्प करता है। ये पर्सन है। ओके, और एक देखो क्या लिखा हुआ है, it has a significant role in organising and directing social life. ये आपको एक मार्गदर्शन टाइप का भी काम करता है। ये आपको हर टाइम मतलब आप प्रॉपरली अगर आपने अपने religion को अगर फॉलो कर रहे हो तो आपको हमेशा एक दिशा दिखाता है कि इसके साथ ऐसे व्यवहार मत करो, उसके साथ ऐसा व्यवहार मत करो, सबके साथ मतलब प्यार में रहो, हमेशा मतलब सच का साथ दो। Okay, it helps in preserving social norms and strengthening social control. आपका जो सोशल जो कल्चर है, जो नॉर्म्स है, ये भी प्रिजर्व करके रखता है। जैसे अ, हमारे हिंदू religion पे अ, अ, हमारे दादा दादी जो भी मतलब उनका जो कल्चर था वो हमको जो भी सिखाए हम लोग उसको प्रिजर्व कर रहे हैं। जैसे हम लोग मानते हैं कि नहीं पूर्वज लोगों का बात मानना चाहिए, नहीं तो वो लोग मतलब बुरा होता है घर पे। तो religion ही हम सबको वो सारा चीज़ सिखाता है कि हम लोगों को सोशल नॉर्म्स को प्रिजर्व करना चाहिए। Okay, It, it socializes him individual and exercises control over both individual and group in various way. Then और एक लिखा हुआ है, organisation like temple, mosque, church and gurdwara also control the behaviour of the individual at different level. ये टेम्पल, मस्क्यू, चर्च ये सारे हमारे बिहेवियर को कंट्रोल करते हैं। देखो कोई सा भी religion हो, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट ना सभी पे है, जैसे सच का साथ दो और सबके साथ अच्छा व्यवहार करो, तो सभी के religion पे ना कुछ कॉमन बेसिक कॉन्सेप्ट है। आप ये नहीं बोल सकते कि सिर्फ ये हिंदू पे ही है, कुछ ऐसे कुछ कुछ चीज़ हैं जो सिर्फ मतलब सारे religion पे एक है। मतलब आप मुस्लिम अगर में भी अगर जाओगे, मुस्लिम धर्म को भी बोलोगे, वहीं पे भी यही बोलते हैं कि हमेशा सच बोलो, सबके साथ अच्छा व्यवहार करो। Religion teaches to the people to serve the masses and promote their welfare. Religion हमको ये सिखाता है कि सभी के बारे में अच्छा सोचो, मतलब कोई मतलब किसका कुछ प्रॉब्लम है तो उसको जाके हेल्प करो। Okay, it gives the message the service to the humanity is service to the God. मतलब अगर आप भगवान की सेवा करना चाहते हो तो पहले मनुष्य सेवा करो। अगर आप मनुष्य को भी अगर मनुष्य का भी अगर सेवा कर लिए तो भगवान की सेवा कर लिए। ये हमको एक religion ही सिखाता है। For this reason people spend money to feed poor and needy great religion like Hinduism, Islam and Christianity. मतलब इसी, इसी मैसेज को ध्यान में रखते हुए बहुत लोग गरीब लोगों को खिलाते हैं, क्योंकि वो लोग सोचते हैं कि अगर मनुष्य को अगर सेवा कर लिए हम लोग तो वो भगवान की सेवा हो जाएगा। मनुष्य सेवा नारायण सेवा बोलते हैं। Put emphasis on alms giving to the poor and beggar. हम लोग इसी के लिए ही गरीब अगर है तो उसको पैसा दे देते हैं, कोई भिखारी है तो उसको पैसा दे देते हैं। It develops the philanthropic attitude of the people. ये किसको डेवलप करता है? Philanthropic attitude. Thereby inject the idea of mutual help. ये आपको ये सिखाता है कि मतलब आज मतलब जो अपने आप में हेल्प करना चाहिए। जैसे मेरे नेबर को कुछ प्रॉब्लम हो गया तो मुझे उनकी हेल्प करना चाहिए, मेरा कुछ प्रॉब्लम हो गया तो मेरे नेबर को मेरे को हेल्प करना चाहिए। ये हमको एक religion ही सिखाता है। देन है हमारा।
और एक देखो यहीं पे पॉइंट लिखा हुआ है, religion plays a charming role, it plays a charming role in providing recreation to the people. Religions rites and festival are more or less performed in every religion which gives relief to the people from mental exertion. देखो religion पे बहुत सारे, हर एक religion पे बहुत सारे फेस्टिवल होते हैं जो एक पर्सन को मतलब उसका जो प्रॉब्लम होता है उससे रिलीफ देते हैं। जैसे हमारे हिंदू पे नवरात्र जब आ जाता है तब कुछ भी प्रॉब्लम हो हम लोग उसको ज़्यादा नहीं सोचते, हम लोग बस ये सोचते हैं कि नवरात्र पे क्या करेंगे, लास्ट पे दुर्गा पूजा कहाँ पे देखने जाएंगे। तो हम लोग कुछ टाइम के लिए अपने प्रॉब्लम को ध्यान नहीं देते हैं। Then है हमारा religion has played a significant role in the political system. ये पॉलिटिकल सिस्टम पे भी बहुत बड़ा अहम हिस्सा प्ले करता है in ancient and medieval society. Even in modern times, in many countries of the world, the religion directly and indirectly also influences political activity. आजकल मॉडर्न टाइम में भी पॉलिटिकल सिस्टम में religion का एक बहुत बड़ा अहम हिस्सा है। जैसे एंशियंट पीरियड पे जो मोनार्क होते हैं वो लोग सोचते थे कि हम लोग गॉड के रिप्रेजेंटेटिव हैं और हम लोग ही लोगों को रूल करेंगे, हम लोग जो भी बोलेंगे लोगों को वो मानना ही चाहिए क्योंकि हम लोग रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द गॉड है। इवन टुडे पॉलिटिकल लीडर भी क्या करते हैं, ओथ मतलब कसम खाते हैं भगवान की कि आप देखे भी होंगे कि भगवान की हम लोग कसम खा रहे हैं कि जो भी हम लोग करेंगे वो सबकी भलाई के लिए काम करेंगे, मतलब पैसा जो भी आएगा हम लोग सभी को बांटेंगे। इवन टुडे भी पॉलिटिकल लोग ऐसा वाला कसम खाते हैं। आप ऐसे कोर्ट पे भी देखे होंगे कि वो लोग बोलते हैं मैं जो बोलूँगा सच बोलूँगा, तो वहीं पे क्या होता है अपना अपना होली बुक, मतलब कोई मुस्लिम है तो उसका होली बुक रख लेते हैं। मतलब आजकल भी लोगों के मन में ये है कि religion सब कुछ है और सच्ची में ये है भी। बहुत लोग ऐसे मतलब इसको मतलब नहीं मानते हैं, पर आजकल भी religion को फॉलो करना चाहिए क्योंकि रिलीजियस पीपल का बिहेवियर पर्सनालिटी बहुत अच्छा होता है। Then है हमारा religion is an effective means to strengthen self confidence. Religion आपके self कॉन्फिडेंस को स्ट्रेंथन करता है, मतलब और कठोर करता है और स्ट्रॉन्ग करता है। जैसे certain belief like work is worship and duty is divine, मतलब कर्म ही धर्म है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए मतलब बहुत सारे ऐसे लोग हैं सिर्फ काम को ही ध्यान देते हैं, दूसरे मतलब दूसरा चीज़ को उतना ध्यान नहीं देते हैं। और जब हम लोग अपना कर्म को ठीक करते हैं हमारे में एक self कॉन्फिडेंस आता है। इसीलिए बोलते हैं कि हमेशा अपने कर्म को ध्यान दो। अगर आप अपना काम ठीक से कर लिए तो पूरा दुनिया आपके सामने झुकेगा, और अगर आप अपने काम को अगर ध्यान नहीं दिए तो आपको सारे लोगों के सामने झुकना पड़ेगा। इसीलिए घर में भी हमारा मतलब बड़े बुजुर्ग सबको यही सिखाते हैं हमको कि अपना काम करो, कर्म ही धर्म है। Work is worship, duty is divine. ज़रूरत नहीं है कि आप हमेशा पूजा पाठ करो, अपना अगर काम भी अगर ठीक कर लिए तो वो भी सबसे बड़ा काम है, वो सबसे मतलब वर्क इज वर्शिप, वो ही पूजा पाठ करने का, का भी एक है। देन है the realization of the supreme power above the human ego is only possible by following the path of the realization. कि हम लोग ये सोचते हैं कि हमारे से भी कोई बड़ा है, मतलब बहुत सारे ह्यूमन का ये होता है कि मतलब अगर उनके पास बहुत पैसा आ गया है ना तो उनके में एक ईगो आ जाता है कि हम सबसे बड़े हैं। पर religion हमको ये सिखाता है कि हम सभी को और एक सुप्रीम पावर कंट्रोल कर रहा है, वो है हमारा भगवान। तो मन में ये ईगो नहीं आने देता है हमारा religion, अगर कोई पाथ ऑफ religion को प्रॉपरली अगर फॉलो कर रहा है तो। Okay, it teaches us that wealth would not stay with us after death, but it is the good deeds that would remain in eternity. ये हमको ये सिखाता है कि वेल्थ, जो आपका पैसा धन है, वो जब मर जाएंगे उसको हम, वो नहीं रहेगा हमारे साथ। उस टाइम सिर्फ हमारा काम, गुड डीड्स, मतलब सिर्फ हमारा अच्छा कर्म ही हमारे साथ रहेगा। और ये मोह माया की ज़िंदगी ये कुछ भी नहीं है, ये हमको एक religion ही सिखाता है। ये religion यहीं पे देखो और एक बार मैं समझा रही हूँ। इट टीचर्स दैट वेल्थ, जो आपका जो पैसा है, would not stay with us after death, मर जाने के बाद ये हमारे साथ नहीं रहेगा, बट क्या रहेगा, गुड डीड्स, आपका अच्छा कर्म ही that would remain in eternity, मतलब अनंत तक रहेगा। अगर आप अच्छा काम कर लिए तो वो बहुत दिन तक रहेगा, पर पैसा किसी के साथ आज तक नहीं रहा। इसलिए बोलते हैं खाली हाथ आए थे खाली हाथ ही जाएंगे। A religious person never loses focus and enjoy peace of mind. जो रिलीजियस पर्सन होते हैं वो अपना फोकस कभी भी लॉस नहीं करते हैं। मतलब उनको कोई अगर प्रॉपर अगर religion को फॉलो कर रहा होगा और उसको मैं बोलूँगी कि चलो क्रिमिनल का काम करते हैं, कोई ड्रग्स का काम करते हैं, वहीं पे बहुत पैसा आएगा, तो वो लोग यही सोचते हैं कि पैसा तो आज तक किसी के साथ नहीं दिया, तो हम लोग बेकार पे ये ड्रग्स क्रिमिनल का काम करके क्यों पैसा कमाएंगे। They never loses focus and enjoy peace of mind. Then है हमारा और एक क्या था, positive and negative relation on religion. देखो यहीं पे है, positive effect could be that it brings people together. देखो यहीं पे भी पॉजिटिव और नेगेटिव हम लोग पढ़ेंगे। पॉजिटिव क्या है, इट ब्रिंग्स पीपल टुगेदर, मतलब लोगों को एक कर देता है, gives them a community for supporting each other. जैसे हिंदू धर्म का है और उस टाइम अगर कोई लड़का किसी को कुछ हो गया है तो हम लोग सोचते हैं अरे ये तो हमारे धर्म का है, तो उसको, उसका हम लोग हेल्प कर देते हैं। It brings people together. It also gives them a community. जैसे हिंदू कम्युनिटी होते हैं, बहुत सारे ऐसे religion के कम्युनिटी होते हैं जिसका अपने आप के जो लोग होते हैं वो बहुत स्ट्रांग होते हैं।
And focus their attention on God, वो अपने भगवान के ऊपर बहुत विश्वास करते हैं और उन्हीं पे ही फोकस करते हैं। देन है हमारा मेनी रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन और engaged in social work that contributes toward the welfare of the society. बहुत सारे ऐसे रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन हैं जो मतलब सोशल वर्क पे ही एंगेज है। जैसे आप शिरडी चले जाओगे, वहीं पे बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो मतलब गरीब ऐसे कुछ भी हो गया तो उनको मतलब खाना देते हैं, ठंडी महीना आ गया तो उनको कंबल देंगे। तो वो लोग क्या कर रहे हैं, सोशल वर्क पे एंगेज हो रहे हैं and which contributes toward the welfare of the society. They provide aims to the poor and also set up educational institution so that youth can have access to formal as well as higher education. कुछ ऐसे भी ऑर्गेनाइजेशन हैं जो गरीब बच्चों को पैसा देते हैं कि तुम आगे पढ़ो, तुम अपना कैरियर अच्छा बनाओ। Religion promote goodwill in the society by fostering a sense of brotherhood among the people. Religion क्या प्रमोट करता है कि कैसे हमारी सोसाइटी पे सबका एक भाईचारा वाला थिंकिंग हो। ओके, ये हमको सारा बात एक religion ही सिखाता है, क्योंकि हम लोग पहले से पढ़ चुके हैं कि भगव नारायण की सेवा का मतलब होता है भगवान की सेवा। अगर भगवान की सेवा कर ली तो वो नारायण सेवा होता है। इसीलिए हम लोग गरीबों को दान देते हैं, मतलब किसी का कोई ज़रूरत चीज़ होता है तो उसको हम लोग हेल्प करते हैं। ये हमको एक religion ही सिखाता है। ओके, देन है negative effects are that the different religion can be seen to inspire conflict in the world. कभी कभार क्या होता है, बहुत झगड़ा हो जाता है, मतलब जैसे ज़्यादातर हमारे इंडिया पे देखो, अगर यहीं पे तीन religion जनरली है, हिंदू, मुस्लिम एंड क्रिश्चियन। अगर हिंदू का अगर लड़का कोई गलत काम कर लिया है तो, और हम लोग सोच रहे हैं कि ये हमारा तो हिंदू है तो हम लोग उसको सपोर्ट कर रहे हैं, तो दूसरे caste के लोग क्या करेंगे कि क्यों तुम इसको सपोर्ट कर रहे हो, ये तो गलत कर, कर रहा है। तो ऐसे बीच में से अगर छोटी छोटी बात पे ऐसे कभी कभार बहुत बड़ा झगड़ा हो जाता है। Okay, some might say that they focus people too much on religious thing rather than on day to day things, so you lost the plot basically. बहुत लोग ऐसे करते हैं, सिर्फ भगवान भगवान होते रहते हैं, अपना काम को ठीक से नहीं करते हैं, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। One of the major drawback of the religion is a belief that the world originated from the supernatural power. एक ड्रॉबैक भी है कि हम लोग ये सोचते हैं कि हमारे ऊपर एक सुपर नेचुरल पावर है, हम लोग साइंटिफिकली नहीं सोचते हैं। कभी कभार थोड़ा ज़्यादा ही मतलब ब्लाइंड बिलीफ करते हैं, साइंटिफिकली भी थोड़ा सोचना चाहिए। और कोई अगर साइंटिफिकली कोई बोल दिया, मतलब ऐसा बोल दिया कि ऐसा तो भगवान नहीं होते हैं, ऐसे कुछ बोल दिया तो उसको बहुत गाली देते हैं कि तुम हम हमारे भगवान को नहीं मान रहे हो, साइंस की बातें सोच रहे हो, मतलब उसके पीछे मतलब पूरा हाउंड हो जाते हैं।
और इवन किल्ड, कभी कभार तो मतलब मार भी देते हैं। A religious state really respects the rights of minority religion, forced conversation and rampant with regular diatribes launched against the gay and other racial community. कुछ ऐसे भी रिलीजियस स्टेट होते हैं जो अपने जो मतलब माइनॉरिटी हैं, जो कम है, उनकी बातों को ध्यान नहीं देते हैं, उनको रिस्पेक्ट नहीं करते। Okay, overly religious society can not progress as they do not allow free thinking. Innovation and scientific intention are only possible when people are encouraged to think out of the box. देखो, जब हम लोग अपने मतलब बॉक्स के बाहर जब सोचेंगे तभी ही नई नई बातें सीखने का मौका मिलेगा। कभी कभार हम लोग अपने religion पे इतना डूब जाए रहते हैं कि हम लोगों को बाहर की चीज़ें दिखाई ही नहीं देता। जैसे पहले ऐसे मैं बहुत बार ऐसे देखी थी कि अगर कोई दूसरी जात का अगर कोई मतलब उसको बहुत प्यास लग रहा है तो हम लोग सोचते हैं कि नहीं, हम लोग उसको पानी नहीं देंगे अगर, क्योंकि वो दूसरे religion का है। तो कभी कभार ना हम लोग मतलब साइंटिफिकली हम लोग अपने आउट ऑफ बॉक्स नहीं सोचते हैं, इसलिए नए नए इनोवेशन नहीं आते हैं। हम लोग अपने religion पे बहुत ही डूब गए हैं कुछ लोग। सो आई होप कि आपको ये वीडियो सारा समझ में आया होगा। ओके, अगर कुछ भी अगर प्रॉब्लम होगा, होगा तो आप मुझे कमेंट पे ऐसे बोल देना। So thank you.